आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, welcome to Doubtnut. A and B together can do a piece of work in 20 days and A alone can do it in 30 days. B alone can do it in how many days? So, दे रहे हैं कि भाई A और B मिलकर किसी काम को पूरा कर लेते हैं 20 दिन में और A अकेला इसको पूरा कर पाता है 30 दिन में, तो B अकेला कितने में करेगा ये पूछा है। तो कुछ नहीं करना, सीधा एलसीएम लेते हैं इन दोनों का, एलसीएम 60 आ जाएगा। ये जो एलसीएम आता है इसी को हम क्या बोल देते हैं, टोटल वर्क। ये हमारा क्या बन जाता है, टोटल वर्क बन जाता है। इसकी एफिशिएंसी के लिए क्या करते हैं, total work divide by time कर दो, इनकी एफिशिएंसी 3 आ जाएगी, इसकी एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी 60 डिवाइड बाई 30, इसकी एफिशिएंसी 2 आ जाएगी। अब B की एफिशिएंसी निकालनी बाकी रहेगी। हमारे पास A और B दोनों की एफिशिएंसी है 3, लेकिन A की एफिशिएंसी 2 है, तो B की एफिशिएंसी आराम से यहाँ से निकाली जा सकती है। तो B की एफिशिएंसी यहाँ से कितनी बन जाएगी, 1। अब एक एफिशिएंसी के साथ काम करना और काम कितना करना, 60 यूनिट। तो 60 यूनिट को अगर एक एफिशिएंसी के साथ करना पड़े तो कितने दिन में पूरा कर पाएगा बी, 60 दिनों में यह कार्य पूरा होगा। तो इस तरीके इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो the option number B is the correct answer of this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।